Hey Guys, subscribe Delhi Dudes channel and press the bell icon for the new video. Hello Guys, में नाम है Anish Sina और आप देख रहे हैं Delhi Dudes और आज का जो वीडियो है वो है नाग चमपा, रेड चमपा, वाइड चमपा जो यह प्लांट्स आते हैं बिल्कुल रबड प्लांट्स की तरह होते हैं, यह देखिए इस तरह के rubber plants होते हैं और इसी के बारे में मैं बात करने वाला हूँ अपने इस वीडियो में इस वीडियो में 2000 का एक ऐसा plant है जो काफी costly है और काफी big size का है जो की white color उसमें full भी आते हैं तो वो भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ लगबर 3-4 different varieties of champa के plants दिखाऊंगा जिसे English में plomeria भी कहते हैं आज की date में मैं आपको इतने भी वीडियो में upload कर रहा हूँ वो सारे के सारे summer plants है और summer में इसमें flowering होती है और winter इसका dormancy period होता है और इसके सारे leaves जितने भी हैं वो गिर जाते हैं और इसकी जो बिल्कुल dead position में plant होता है फिर जैसे summer आते हैं और फिर से इसमें flowering और इसके leaves आ जाते हैं तो यह बिल्कुल देखने में rubber plant की तरह दिखता है बट इसकी flowering और अगर आप देखेंगे तो बड़ा ही प्यारा होता है तो इसकी leaves है वो बिल्कुल narc shape की तरह होती है तो बड़े ही प्यारे हैं और जो अगर मैं इसकी pricing की बात करूँ तो लगभग लगभग आपको डेड़ सो रुपे में ये plant मिल जाता है और छोटे plant अगर लेंगे तो 150 में मिल जाता है तो गाइस ब्लोमेरिया और चमपा की अगर मैं बात करूँ तो इसकी कई सारी varieties आती है बिल्कुल ये rubber plant की तरह दिखता है और ये जो आप देख रहे हैं color ये जो color है वो है red color का है इससे भी dark color यानी maroon color का भी आपको चमपा प्लांट मिल जाता है और ये plants आप बहुत ही अच्छे फूल देते हैं समर्स में तो इससे collection में जरूर रखे और अगर मैं बात करूँ इस plant की cutting से लगने की तो बिल्कुल ये plant आराम से cutting से लग जाते हैं तो इस तरह से आप अपने प्लांट मिक्स करते हैं तो इस तरह से आप अपने प्लांट मिक्स करते हैं उसमें ये plant आराम से लग जाता है और लॉंग टर्म तक चलता है तो इस तरह से आप अपने जो प्लांट है वो grow करा सकते हैं घर में या फिर garden में अगर मैं इसकी pricing की बात करूँ तो लग बग लग बग आपको चार सुरुपे में अच्छा खासा बड़ा प्लांट आपको मिल जाता है इसका जो थर्ड प्लांट में लेके आया हूँ यह बिल्कुल maroon कलर का प्लांट है बिल्कुल आप बोल सकते हो deep red है और इसकी जो flowering है बिल्कुल जादम deep red कलर का आपको दिखे का आप बोल सकते हो maroon कलर है यह बिल्कुल और अगर मैं बात करूँ चंपा प्लांट की तो इसमें जो फ्लावरिंग होती है जनरली आपको सिर्फ समर्स में देखने के लिए मिलता है और विंटर्स में कोई सब बड़ा सा बड़ा प्लांट हो वो अपने सारे लिप्स गिरा देता है तो यह मौसम बिल्कुल समर्स में इनही प्लांट काइं तो ऐसे प्लांट भी आप कर सकते है जो इनकी लीप से बिल्कुल आप आप बोल सकते हो आम के पत्ती के तरह दिख रह Всем आप सकते हैं समर्स में Be लूमिरा वराइटि के चंपा की नवी रिटा की ही प्लांट है, वट अगर आप आप देखें गे तो यह बहुत बढ़े-बढ़े प्लांट जनरली आप देखने के लिए पार्क वगरह में जब भी आप दिखाइंगे तो पार्ग के कॉर्नर्ज में इस तरह के प्लांट्स लगा जाते हैं और काफी बड़ा सफी रांट में प्लांट कांथ और आधे सुल लांट कार दभी और तरह किशand गया है वाइट वदन के गायन वगेरा है तो और भी कई सारे colors आते हैं, तीन colors मैंने आपको दिखा हैं, इसमें एक maroon color का भी plant है, वो भी लगबग 2000 रुपे तक है, तो इस तरह के यह देखी, यह आप देख रहे हैं, यह 2000 रुपे का plant है, और maroon color का इसमें flowering आती है, तो इस तरह के heavy बड़े plant garden के लिए better होते हैं, तो कर दोड़े थार, मिले रहे हैं, यह द Вас तो इसमें आता हैं, तो आई देखअ चा Not yet, गर कि काम का सुछन का 적ता हैं, तो यह आपको आता हैं, आता हैं, जुचकर का 17W diferente एaroम का the Slope